Fire and Emergency Services, जमू कश्मीर के बच्चे-बच्चे की जुबान पर ये नाम है, क्योंकि अगर इतिहास में सुनारी अशब्दों में अगर किसी घुटाले का नाम लिखा जाएगा, तो लिखा जाएगा Fire and Emergency Service Scam. लगातर बच्चे 28 दिन से हरी सिंग पार्क के बाहर बैठे हुई थे, पर उसके बावजूद आज इने प्रेस वारता करनी पड़ी, आखिर क्यों चलिए नहीं से जानते हैं, इससे में निसार जी हमारे साहता है, निसार जी जब से आये हैं इस परदेशन में तो इनका गला भी बैठ गया, निसार अठाइस दिन की मेहनत कड़ी मुशक्कत के बाद, आज क्या कहना चाहते हैं? क्योंकि आपने माहरामजान का पाक मीरा यहां पर बिताया है, और हमारे सामने उसने आरके गॉयल साब को भी फोन किया, अगर दस दिन के अंदर अंदर रिपोर्ट सब्मिट नहीं किया गया, तो पूरे जम्मू कश्मीर में अंदोलन होगा, इतना बड़ा अंदोलन होगा कि जम्मू कश्मीर की दरती भी याद रहेगी, और पूरे इंडिया में यह अंदोलन याद रहेगा, क्योंकि आज हम किसी हद तक भी जा सकती है, क्योंकि तेर तीन साल से हमने पीस फुली प्रोटेस्ट किया है, कोई एजिटेशन नहीं की, इंडियन कान अस्टूशन को देनाजर रखकर हमने पीस फुली प्रोटेस्ट किया, आज दस दिन के बाद अगर उन्होंने रिपोर्ट सब्मिट नहीं किया, तो उसके बाद रोडस बुला कोंगे, पुलस बुला कोंगे, और भी कुछ करने के लिए त्यार है, सुप्रिम कोड की जेज्जमेट यह है, क जब लोगों का हक चीन लिया जाए, जब लोगों का हक, मिरिटोरिस कंडेट का हक चीन लिया जाए, वो वो कंडेट, वो मिरिटोरिस कंडेट फिर टेरिरिस्म में शामिल होती है, ड्रागर्स में भी माद शामिल होती है, सुसाइड करने पे वो शामिल होगे, बिल्कुल मै हम उसने हमें आश्वासन दिया कि ये मुहिम को सस्पेंट करो मैंने उसने का कि मैं LG साब से दो दिन पहले मिला हूँ और दो दिन के बाद भी मिलूँगा और कुछी दिनों के बाद खुश खबरी आने वाली है अगर नहीं आई तो पूरे इंडिया में हला होगा सडकों पे तो हम ये कहना चाहते है कि रिपोर्ट को पेश होना चाहिए दस दिन के अंदर अगर उन्हों ने ऐसा नहीं किया तो पूरे जम्मू कश्मीर में अंदौलन होगा हम चाहते हैं हमारी जिनिवन डिमाड ही है कि रिपोर्ट को सब्मिट होना चाहिए हम तो उन से नोकरिया न क्याना चाहती है कि जलद जलद दस दिन के अंदर रिपोर्ट सब्मिट कीजिए अगर आपने ऐसा नहीं किया तो यहां पे अंदोर स्टाथोगा मैं मैं बड़ी बदकस्मिती से कहना पड़ता है कि आज 29 दिन हो गई हैं मैं हम फुटपात पे बैठे थे वहां पे कोई नहीं आ रहा था अलजी अडमिस्ट्रेशन के और से तो यही दुख की बात है कि हम मुटलिफ डिस्ट्रिकों से आया हैं कोई अनतनाक से आया है कोई सिरिनगर से आया है हम अपना हक मांग रहे हैं हम अपना जिस्ट्स मांग रहे हैं सहाब बस यही हमारा आप खांथ हैं जी मैं जिस्टका नहंक से होँ आ आप क्या कहना जाओग थिए जिए आफिश मिन पाहला नहीं शेड सो अन्य चोप टिए फेट ने आपने लिए तो यहाँ रिपोर्ट श कि इन्हें अपने घरों में बैठना चाहिए इद का दिन है आने वाला है रमदान शरीफ चल रहा है नवरातरे भी चलेगे पर यह फिर भी उमीद लगा है अल जी साब आप जरूर कुछ ना कुछ करेंगे आप कहा है जिस्टिक अंदरबर से हूँ आप क्या कहना चाहिए जि करें नोकरी के लिए नहीं है पर हां उन लोगों के लिए जरूर उन युवाओं के लिए जो आने वाले समय में जिनका बविश अंदकार में ना चले जाए आज अपने लिए बहले कुछ ना मांग रहें पर उनके लिए रास्ता साफ कर रहे हैं कि इतना बड़ा गुटाला में यह कहरें रिपोर्ट सब्मिट की जाए ताकि उन गुटाला कारियों को बेनकाब किया जाए जिन लोगों ने इनके साथ कई हजारों के युवाओं के बविश के साथ खिलवाड किया है चली रोहित के पास आते रोहित फिलाल थोड़ी दिन के लिए आप कॉल आफ कर र बताना जाएंगा कि हमारा नाम पूरा विकास अन्थाल है कि आप से हर वार्ज कि तो कोई वात नहीं तो को याद है विल्कुल मैं आपको भी याद रहता है हमेशा वा लेकिन इसके लिए सौरी कि आज थोड़ा सा आप से वह वहुगा तो मैं एक्चल में जहां तक हम बात कीज मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि यहां पे जम्मो और कश्मीर में आज अगर यहां पे कुछ फर्क रहा है वह फर्क यह रहा है कि जम्मो में कभी भी क्रॉप्शन के खिलाब आवाज उती नहीं नहीं उती एफरिए इसलिए यह लोग जो है गलत वे में जाते ह क्योंकि आज हमें समझ आई क्योंकि अभी तक हमने बड़ी सारी क्रॉप्शन्स देखिए लेकिन हमने उसको गोर नहीं फरमाया कि इसमें नहीं होगा तो अगले में होगा लेकिन जब हम इनके साथ जुड़े हमने देखा आ कि अगर इस एक वे में हमें एक नाएक चूज करन करता हूं और अपने बादपा सरकार से भी निवेदन करता हूं कि हम लोगों के साथ इतना गलत मत की दिये हमें किसी और वे में जाना पड़े क्रिपया करके हमारी एक ही डिमांड है कि दस सालों से जो हमारे साथ गलत हो रहा था उसका अच्छे से रिजल्ट देजिए क्यो आप घरों में जाए भाई जो आया अलग लग डिस्ट्रिक से आया आप इद मनाये आपको खुशकबरी मिले या आपकी आप उनकी बात पर विश्वास करते हैं बिल्कुल मैं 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 कल हम वीजी आफिस में उनको हम उनसे सारे मिलें उनने क्या किया कि उनने आर्क को फोन क किया फोन में यही बात की कि आर्क को साब इनका स्टेटस कहां तक पहुचा उनना का कि 15 दिन से हम इसी काम से कर रहे हैं इंक्वारी कर रहे हैं जल्दी जल्दी से जल्दी यह रपोर्ट पेश होगा अपनी डूमें में तो अब हम यही गुजारिश करते हैं एल जी साब से कि हमारे हमें जल्दी से जल्दी यह रुपेट मलब क्या बलत रिपोर्ट मलब पॉब्लिक डूमें में लाओ ताकि हमें जल्दी जल्दी हमें इंसा मिले अगर ऐसा नहीं हुगा तो हम इससे भी बड़ा प्रत्रशन करेंगे काफी देर यानि कि 28 दिन के बाद अब फिलाल कुछ दिन के लिए अपनी जो स्ट्राइक थी लगा तरकांटी जो अंगर स्ट्राइक पर बैटे होते इस फिलाल उसे कॉल अफ कर रहे हैं वो भी उस आश्वासन पर जबकि रविंदर रहना जी से मिले उन्होंने का आरके ग जिसकी जिम्मेदारी युवाओं की नहीं होगी परिशासन और सरकार की होगी जो लगातार इनकी बात को अंसुनी कर रहा है अब देखना ही है कि रिपोर्ट कितनी जल्दी सब्मिट होती क्योंकि हम उमीद करते हैं रविंदर रना जी चाहे कुछ भी कोई कहे फिर भी एक काबिल नेता है हरे की आवाज को सुनते युवाओं की आवाज को सुनते है उन्हें आगे तक ले जाने की कोशिश तो जरूर करते हैं बले की जगा उनकी हाथ में कुछ नहीं होता पर वो कोशिश तो करते हैं और lg administration लगातार गोटाला कारियों पर शिकन्जा कसे उसी के चलते इन युवाओं की उमीद भी जगी थी कि LG administration जो पिछले 10 साल में नहीं हुआ LG राज में जुरूर होगा LG मनोसिना जुरूर उन घोटोला कारियों को बे नकाब करकर पब्लिक डुबेन में लाएंगे चलिए देखते हैं दस दिन के बाद क्या होता है क्या नहीं क्या रिविंदर रहना जी वाउजब अपना वाएदा किया है जो सोने का खुशकबरी मिलती है और जो है कुशकबरी होगी यह फिरी उम्मीद करते हैं मजभी धुवा करते हैं बच्चों को राहत कम स्झा Nu मिले अपने कमेंड अपने सुजाव हमें जरूर दीजिए इस वीडियो को जितना हुआ कि शेयर किजिए जोड़े ऐसे मरसा अगले अपडेट के लिए जाहिं जाहिं जाहिं